ज्ञानतिमिरन्दस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः।
जय सिया राम, हरिओम। ये फ़िलिस्तीन के मुसलमानों की दोगलई दिखाने के लिए आया हूँ, उनका चरित्र दिखाने के लिए आया हूँ। और ये जो मुस्लिम उम्मा का जो कॉन्सेप्ट है वो अपनी सुविधा के अनुसार है, ये बताने के लिए आया हूँ। देखिए अभी क्या है कि वो जो इमरान खान है पाकिस्तान का पूर्व प्रधानमंत्री, उसने उससे एर्दोगन तुर्की के राष्ट्रपति से बात करी है कि भैया हम दोनों मिल के बात करते हैं। एक इंटरनेशनली नैरेटिव बिल्ड करने की ज़रूरत है कि हमास वालों के साथ गाजा पट्टी में जो है वो इनह्यूमन बिहेवियर हो रहा है, मानव अधिकारों का हनन हो रहा है और फ़लस्तीन की वो ज़मीन है और उसे मिलनी चाहिए, ये काबिज किया हुआ है इसने, इजराइल ने। और उसके पाकिस्तान में बेरोजगारी चरम पे है, तो रात रात भर लब्बैक लब्बैक करके हमास हमारा दोस्त, पैलेस्टीन हमारा दोस्त, मुसलमान है, हम यहाँ भाई हैं, हम लोगों को साथ देना चाहिए, ऐसे करके वो इनकलाब चल रहा है। भारत के मुसलमान में भी तो यहाँ तो उम्मा का तो यहाँ टॉप पे है, भारतीय मुसलमान जो है तो एकदम खुलेआम पिटपिटाए हुए हैं एकदम से। इजराइल जो है दुश्मन है, इजराइल जो है उसने कब्जा किया हुआ है, जो फ़िलिस्तीन है वो है सही में मजलूम है और हमास वाले जो हैं वो अपने अधिकारों की लड़ाई लड़ रहे हैं। तो भारतीय मुसलमान इधर चिल्ला रहे हैं। लेकिन सच्ची बात यह है, अब मैं बता दूं आपको कि अब जो कि पीट रहा है इजराइल, ठोक रहा है दवा के, तो ये लोगों को भागने का रास्ता नहीं मिल रहा है। क्योंकि पहले Jordan भागते थे, इधर मिस्र भाग गए, इधर लेबनान भाग गए और इधर तो अब ये सारे जो आसपास के बॉर्डर एरिया के मुसलमान देश जो हैं उन्होंने अपने अपने बॉर्डर एरिया को सील कर रखा है, बंद कर रखा है। उन्हें नहीं चाहिए फ़िलिस्तीन के रिफ्यूजी मुसलमान। क्यों नहीं चाहिए भाई? थोड़ा सा पीछे चले जाते हैं। 1947 में जब इजराइल और फ़िलिस्तीन को जो टू नेशन थ्योरी के तहत रिकॉग्निशन मिली, तो इजराइल ने तो मान लिया, चलो मेरे को अपना होमलैंड दिया, जितना दिया हम रहेंगे, लेकिन ये अरब वाले तो माने ही नहीं, फ़िलिस्तीन तो माना ही नहीं है ना। तो 1947 में जैसे इजराइल को रिकॉग्निशन मिली, वो बहुत सारे जो मुसलमान थे उस एरिए में जो रहते थे वो भाग लिए वहाँ से, भैया ये तो यहूदियों का देश हो गया। नफ़रत है उनकी, किताबी नफ़रत है, मजहबी नफ़रत है, क्या है भगवान जाने। वहाँ से भाग लिए और चले गए Jordan. Jordan में तो वहाँ के किंग हुसैन थे उस समय, काफ़ी लंबे समय तक थे, आजकल King Abdullah है। और पैगंबर मोहम्मद की डिसेंसी है वो बहुत ही पवित्र नस्ल माने जाते हैं और सभी उनकी उस लेवल से उनकी इज्जत करते हैं, क्योंकि जो मुसलमान हैं और जो कुरान विश्वास रखते हैं, नबी मानते हैं, पैगंबर मोहम्मद को जानते हैं, मानते हैं, तो उनका डिसेंसी है डायरेक्ट Jordan के जो राजा हैं, ठीक है, और बहुत फैक्ट्स है उसके पास, तो वो उनका दिल भी बहुत बड़ा है, तो उन्होंने इन मुसलमानों को जगह दी। अब फिर लेकिन Jordan भी तो यहूदी को क्यों पसंद करेगा, मिस्र क्यों पसंद करेगा, लेबनान क्यों पसंद, 100% मुसलमानों के देश हैं, फ़लस्तीन तो है था ही। तो इन सब मिल करके 6 दिन का 1967 में जो लड़ाई लड़ी, इजराइल को उनकी ज़मीन से मिटा देने की बात चली, उल्टे मिट गए वो लोग, भयानक मिटे भाई साहब। वहाँ से भागे, पलीते में आग लगा दी इजराइल ने 6 दिन की लड़ाई में, बाकी देशों की इतनी मिट्टी पलीत कर दी। तो भारी मात्रा में वहाँ से लोग भागे और Jordan पहुँच गए। फिर इस बार काफ़ी लाख में पहुँचे थे। ऐसे बता दूँ चलते चलते कि अभी 2015 के सेंसस के हिसाब से 9.5 मिलियन, मतलब करीब 90 लाख 95 लाख जो है Jordan की आबादी है, जिसमें कि कहते हैं कि फ़िलिस्तीनियन मुसलमान जो हैं 25% हैं, और बल्कि बाकी अंदर के सोर्सेज वाले कहते हैं कि भाई आधी आधी आबादी हो गई है। तो खैर 1967 में जो लड़ाई हुई तो ये लोग जो भागे, बहुत जगह भागे, Jordan बहुत संख्या में भागे, और वहाँ के राजा ने उनकी मदद की, आओ रहो, रिफ्यूजी कैंप्स बनाए उन्होंने, उन लोगों के लिए मकान बना के दिए, काम तलाश करी, रोजी रोटी रहने की सुविधा प्रदान करी। लेकिन ये थे दोगले, झूठे, मक्कार, कोई मुसलमानी जैसी कोई चीज़ होती नहीं है इन लोगों में। मैं बता रहा हूँ जो ये लोगों ने क्या किया। अच्छा, ये क्या किया ये बताने से पहले ये बता दूँ कि ये जो 6 दिन की लड़ाई थी उसमें जितनी जो देश मिला, जो ज़मीन मिली थी इजराइल को, जो उन्होंने पहले से ख़रीद के भी रखी हुई थी अपनी ज़मीनें, अब जब होमलैंड मिल गया तो सब बपौती तो हो ही गई। तो ये लड़ाई में उन्होंने करीब तिगुनी ज़मीन और उनके कब्जे में आ गई थी। वो क्या क्या था, सिंगाई पेनिनसुला था, गाजा स्ट्रिप की ज़मीनें थी कुछ, वेस्ट बैंक तो आप जानते ही जानते हैं, old city of Jerusalem, Golan Heights, इन सब में भी उनकी ज़मीन फैलती चली गई। नक्शा देखेंगे तो जो फ़िलिस्तीनियंस थे पहले वो एक धब्बा जैसे थे, एक जैसे इंक का स्पॉट है बड़ा था, अब छोटे छोटे पॉइंट्स होके रह गए हैं। खैर, तो ये लोग जो Jordan पहुंचे तो वहाँ जो हाईवे था ना, फ़िलिस्तीनियन की बात कर रहा हूँ, फ़िलिस्तीनी मुसलमानों की बात कर रहा हूँ, जो शरण लेकर के पहुंचे थे Jordan, वहाँ हाईवे पे गुंडागर्दी मचाने लग गए, चोरी चकाटी करने लग गए, वहाँ के जॉर्डेनियन आर्मी से भी पंगे लेने लग गए। भाई ये छोटी बात नहीं है। और इन लोगों से बचने के लिए वहाँ जो इराकी सेना थी, Jordan में, उसकी मदद ले रहा था। अब इसकी ये सब तो ठीक था। वहाँ के राजा ने कहा कि चलो भैया, कुछ लोग होते हैं बदमाश हो जाते हैं, उन्होंने कुछ इनकलाब जिंदाबाद कर दिया होगा हमारे ख़िलाफ़, लेकिन जब सर से पानी बाहर जाने लग गया तो Jordan के राजा को लगा कि इन फ़लस्तीनी मुसलमानों की तो इलाज करनी पड़ेगी, नहीं तो वे उनको वहाँ गद्दी पलटने लग गए, वहाँ की किंगशिप हटाने लग गए। जो पैगंबर मोहम्मद की डिसेंसी है Jordan के राजा की, उसको ही Jordan से ख़त्म करने के लिए उन लोगों ने मुहिम छेड़ दी। तो फिर वहाँ के जॉर्डियन आर्मी को to eliminate PLO, Palestine Liberation Organization and other militants को हटाने के लिए Jordan के राजा ने अपने सेना को ऑर्डर दिया और उसके लिए वो पाकिस्तान की मदद ली और वहाँ से एक्सपर्ट बुलाया ब्रिगेडियर जियाउल हक को। जी हाँ, जियाउल हक आए थे, ब्रिगेडियर थे, बाद में जनरल बने, पाकिस्तान की तख्ता पलट की और जो हुआ सब आप लोग जानते हैं। और इसी ब्रिगेडियर ने कहा Jordan के राजा से कि चिंता की कोई बात नहीं है और ये परेशानी तो है, प्रॉब्लम तो है, उन लोगों ने एक ग्रुप तो बना लिया है, मिलिटेंसी तो हो गई है, उनको मदद करने वाले लोग भी कहीं कहीं से घुस गए जो आपके दुश्मन हैं, हाँ, उनको हथियार उथियार दे दिया था लेकिन ठीक कर देंगे। और कहते हैं कि जियाउल हक ने फ़िलिस्तीनियन मुसलमानों को जो Jordan में थे शरण लिए हुए Jordan के राजा के ख़िलाफ़ काम करने लग गए, उससे सत्ता से बेदखल करने के लिए आ गए, उनको ठोकना शुरू किया। सैकड़ों में नहीं, हजारों में नहीं, कुछ लाख कहते हैं ठोक दिए। और 25% वैसे वहाँ जो एक डाटा है उसके हिसाब से तो 4000 से 6000 ठोके थे फ़िलिस्तीनियन को, और वो सीरिया के भी लोग 5-6 हज़ार वहाँ हलाक हुए थे, ख़त्म किए थे इसने। लेकिन Black September के नाम से जाना <laughs> जाता है 1967 का, जहाँ की इन फ़िलिस्तीनियन मुसलमानों को जिसे पूरे दिल खोल के, दरवाजे खोल करके Jordan के राजा ने जगह दी थी, रहने को जगह दी थी। आज भी कहते हैं मोर देन 30% जो फ़िलिस्तीनियन मुसलमान हैं Jordan के निवासी हैं। तो अब ये ख़तरा न मोल लेने वाला भैया, उसे जगह दो, रहने के लिए दो, वो इनकलाब कराओ उसे, वो उसे अपनी गद्दी भी हटवाओ, है ना, वो तुम्हें ही वो तख्ता पलट करने के लिए आ गया।
जो ये फ़िलिस्तीन के मुसलमान लोग, तो ये लोग भैया बहुत ही खूंखार किस्म के लोग हैं और किसी के अपने नहीं हैं। जहाँ जगह दोगे वहीं पे ये गंध मचाएंगे और अपनी वो मुस्लिम उम्मा के नाम पे लोगों से मदद मांगेंगे और मुसलमानों की भी ऐसी तैसी करेंगे। ये है फ़िलिस्तीनियन। अब देखिए, ये अब आपको लगा ये जो कुवैत है, ये जो UAE है, ये जो बहरीन है, इन सब देशों को देखा है आपने इन लोगों के सपोर्ट में खड़े होते हुए? अरे वो लोग खुल के कहते हैं, जब मोहम्मद बिन सलमान की बात सुन लेना कभी, खुल के कहता है कि हमारे यहाँ जो गार्बेज था उसको ये वेस्टर्न कंट्री वाले जब ले जाएंगे तो गार्बेज को तो डस्टबिन में डालते हैं, उसको तो कहीं हटाते हैं, उसको रिसाइकिल करते हैं, या उसको फिर इन लोगों ने हमारे गार्बेज को लिया जिसे हम जेल में डालने वाले थे, जो भगाए गए थे उसको उन लोगों ने शरण दी तो लो कर लो।
Dubai is not in a crisis. Abu Dhabi, the UAE, Bahrain, Oman, Kuwait, there's no crisis there. The Muslim countries are doing good there. Only some places there's a problem. I say, no, you are in a crisis. You went to the Muslim countries and you imported the garbage that the Muslim countries wanted to put in prison or isolate away from society. You went and you imported them. Why? For cheap labor. But these Islamist extremists, they don't want to work. They want free welfare. They want to marry French women, blonde hair, blue eyes. They don't have time to work. So look at Poland. They don't complain from Islamic extremism, not a single terrorist attack in Poland. The moment they sense there's a problem, they crack down on it. Polish policy, beautiful. The French, no, come. When they come, they use the resources. They go to Washington, D.C., and they sit in Congress. They support the Iranian regime. They go against the sanctions in Congress, right, with their hijab. Why? Because the ideology is filth to begin with. When you import that, or you allow it in, or you amplify it, or you glorify it in any way, you make your bed, sleep in it.
Jordan का जो ब्लैक सितंबर था वो ख़त्म हुआ भाई साहब। ये जो PLO के मिलिटेंट्स थे, फ़लस्तीनी मुसलमान थे, जो वहाँ रिफ्यूजी थे, उन लोगों को ठोका पीटा मारा ख़त्म किया, जैसे भी वो भगाया। और लेबनान में वो लोग जा कर के कुछ जो ग्रुप थे, जो बच्चे उधर जा कर के उन लोगों ने शरण ली, जगह ली। Jordan का जब इतिहास देखेंगे तो वहाँ पे जो ब्लैक सितंबर की कहानी देखेंगे, पढ़ेंगे आप, तो इसको फिलिस्तीनियन फियादीन बोलते हैं। अरे अपने ही जिसको शरण दी वहाँ पे फियादीन हो गए भैया, उसको ख़त्म करने पे आ गए, मारे गए सब। तो आज की तारीख में जो कुछ भी हमास कर रहा है अनैतिक है, अमानवीय है। और उसके जो साथ जो दे रहे हैं, जैसे भारत के मुसलमान हैं, जैसे पाकिस्तान के मुसलमान हैं, वो जर्मनी और फ्रांस में भी इनकलाब कर रहे हैं, लेकिन Poland is the best place भैया, तेरी भूत की ऐसी की तैसी। वहाँ उन लोगों ने अपना तरीके से उनको हैंडल किया हुआ है और लोग करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये बहुत ही मुश्किल है। ये कौम जो है वो क्या कर सकती है, वो आप इन घटनाओं पे नज़र डालेंगे तो आपको पता चलेगा, और जो लोग कहते हैं उसे भी सुनेंगे, है ना। तो वो साफ साफ कहते हैं कि जो कचरा है जिसको कि वेस्ट वालों ने अपनाया है तो उनको तो भुगतना ही पड़ेगा। चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, उस बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। और ये जो मुस्लिम उम्मा का कॉन्सेप्ट है उसको दिमाग से निकाल दीजिए। सब स्वार्थी हैं, सब के सब अपने फ़ायदे की सोचते हैं, व्यापार की सोचते हैं, और वो जो नफ़रती मजहबी कट्टरवादिता उनके खून में घुसा पड़ा है उसके हिसाब से अपनी ज़िंदगी जीते हैं। लेकिन जब उनके सर पे आने लगी है बात, बोझ आने लगी है, समस्या आने लगी है, और वो मुसलमान होके भी मुसलमानों को भी अपने घर में नहीं घुसा सकते, क्योंकि पता यही जो मुसलमान है उनका नेचर क्या है, बिहेवियर क्या है, उठाएंगे, पटकेंगे, गंद करेंगे, हमारे खिलाफ ही आवाज़ उठाएंगे, और मुसलमान होने के नाम पे कट्टरवादिता होने अजीबो गरीब बातें करने लग जाएंगे, तबलीग करने लग जाएंगे और औरतों को दिस करने लग जाएंगे और यहाँ अपना अधिकार जमाने लग जाएंगे। और जो ऐसा ही करते हैं वो लोग, है ना, वो तो पूरी दुनिया पे उनका हक चले कट्टरवादियों का, तो किसी को रहने ही नहीं दें, है ना। वो अपने जन्नत में 72 हूर सिक्योर करने के लिए फियादीन तो एक सेकंड में वो बन जाते हैं। चलिए आज के लिए बस इतना ही। जय सिया राम, हरिओम।